नमस्कार, मैं देवेश Aludecor की तरफ से आपका फिर से स्वागत करता हूँ हमारे इस नए सेशन में। हमारा ये session cleaning and maintenance of metal composite panels के ऊपर है। मेटल कॉम्पोजिट पैनल्स की Cleaning और मेंटेनेंस में हमें कुछ चीज़ें पहले से याद रखनी है। अगर हमारा Copper Composite पैनल है या Zinc Composite पैनल है तो उसे जो Cleaning मेथड्स आगे आपसे डिस्कस किए जाएँगे, प्लीज़ वो तरीके इस्तेमाल ना करें। नॉर्मल पानी से ही उसे साफ होने दें, या बारिश के पानी से वो जैसे साफ होगा उसको बिल्कुल वैसे ही साफ करें। कोई केमिकल, किसी तरह का आ, सोप सॉल्यूशन उसके ऊपर यूज़ ना करें। या मैं ये भी कहना चाहूँगा, क्योंकि मैंने कभी-कभी साइट्स पर यह देखा है कि Copper Composite पैनल के ऊपर, Copper की लेयर के ऊपर वो जब ब्लैकिश होने लगती है तो लोग ब्रासो, पीताम्बरी, जो कि हमारे घरेलू मेथड है ब्रास को साफ करने के, जो कि Copper का एक एलॉय है, जिससे वो फिर से पीले रंग का या कॉपरिश कलर का हो जाता है, वो इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं लोग साइट्स पर भी। प्लीज़ ये इस्तेमाल ना करें। जो Copper वहाँ पर यूज़ कर रहा किया गया है वो 99.9% प्योर Copper है, उस पर वो ब्लैकिश कलर आएगा ही और वो धीरे-धीरे ग्रीनिश टोन के तरफ बढ़ेगा ही। सिमिलर चीज़ें Zinc के साथ भी होंगी। तो प्लीज़ इन दोनों पैनल्स के ऊपर कोई भी केमिकल का इस्तेमाल ना करें, सिर्फ साफ पानी और कुछ भी नहीं। दूसरी चीज़, अगर मुझे Cleaning एंड मेंटेनेंस के काम को घटाना है और आगे इस पर ज़्यादा खर्च नहीं करना है, कोशिश ये करें कि सिलिकॉन फ्री सिस्टम हो आपका, या वेंटिलेटेड प्रेशर इक्वलाइज सिस्टम जिसे कहते हैं, उसका इस्तेमाल करें अपने Cladding में। मैक्सिमम दाग आपके सिलिकॉन के कारण आते हैं, क्योंकि सिलिकॉन का जो ऑयल है वो उसके सरफेस के ऊपर आ जाता है और उस पर डर्ट और पोल्यूशन चिपक जाता है।
जो कि बारिश के पानी से साफ नहीं होता है। अगर हमारा सिस्टम ऐसा हो कि जिसमें सिलिकॉन ना हो और उस पर वो ऑयल ना जमा हुआ हो, तो मैक्सिमम डर्ट और पोल्यूशन आपका बारिश के पानी के साथ ही साफ हो जाएगा। ये आपके एक बहुत बड़े कॉस्ट को बचा लेगा। कोशिश हम अपने नए प्रोजेक्ट्स में कर सकते हैं, लेकिन जो कि पुराने प्रोजेक्ट्स हो चुके हैं, अब वहाँ पर ACP की Cladding हुई है और उसे हमें क्लीन और मेंटेन करना है। उसके प्रोसेस के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ACP के ऊपर पेंट का एक सरफेस होता है। इस पेंट का ये जो पेंट का सरफेस है, ये आपके गाड़ी के पेंट के सिमिलर सरफेस होता है। इसके ऊपर जो भी डर्ट या पोल्यूशन जो भी जमा हुआ है, इसे हमें सॉफ्ट कॉटन क्लॉथ और माइल्ड सोप सॉल्यूशन से साफ करना है। शुरुआत में कोशिश ये रखनी है कि इसे पानी से पहले धो के देखें कितना इसका डर्ट और पोल्यूशन निकल हो पाता है। हो सकता है पूरा का पूरा डर्ट पोल्यूशन ही निकल के आ जाए, लेकिन अगर ये नहीं निकल के आता है तब इस पर बहुत ही माइल्ड सोप सॉल्यूशन के साथ आप कॉटन क्लॉथ को इसके सरफेस के ऊपर लगाएँ और उसे साफ करें। फिर इसे पानी से दोबारा धोएँ, नहीं तो साबुन के दाग रह जाएँगे। एक और चीज़ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे कभी भी बहुत ज़्यादा गर्मी के दिनों में या बहुत ज़्यादा ठंड के दिनों में अपने सरफेस को साफ ना करें, क्योंकि उस दौरान जब हम ये सोप वाटर से इसको साफ करने की कोशिश करेंगे या पानी से ही साफ करने की कोशिश करेंगे, बहुत जल्दी पानी या तो एवापोरेट कर जाएगा या कंडेंस कर जाएगा, जिसके कारण साबुन के या जो डर्ट और पोल्यूशन के दाग हैं वो बन करके आपके सरफेस के ऊपर आ जाएँगे। तो प्लीज़ इसे कभी भी ज़्यादा गर्मी के दिनों में या ज़्यादा ठंड के दिनों में साफ़ ना करें। टेम्परेचर जब माइल्ड टेम्परेचर हो उसी दौरान अपने ACP Cladding को साफ़ करें।
माइल्ड सोप सोल्यूशन से मेरा मतलब बहुत क्लियर है। बहुत ही कम सोप पानी में बहुत ज़्यादा डाइल्यूटेड होना चाहिए। और जो भी आप सोप सोल्यूशन यूज़ कर रहे हैं वो हाईली एसिडिक या हाईली अल्कलाइन नहीं होना चाहिए, जिससे पेंट पर फर्क पड़ने लग जाए, या ब्लीच या अब्रेजिव टाइप का एजेंट नहीं होना चाहिए जिससे पेंट में रगड़ आ जाए या स्क्रैच आ जाए। हमें ये सारी चीज़ें नहीं करनी है अगर हमारा डर्ट नहीं निकल पा रहा है तो, क्योंकि कभी-कभी मैंने ये भी देखा है लोग थिनर का इस्तेमाल करने लगते हैं या अब्रेजिव सॉल्यूशंस का इस्तेमाल करने लगते हैं ACP की Cladding को साफ करने के लिए, अगर वो माइल्ड सोप सोल्यूशन से नहीं हो रहा है। मैक्सिमम 95% या 99% सरफेस आपका साफ हो जाएगा। हो सकता है 1% आपका सरफेस साफ ना हुआ हो। उन पर्टिकुलर जगहों पर आप isopropyl solution based mild cleaner use करें। इसको भी जब आप इस्तेमाल कर रहे होंगे तो सॉफ्ट कॉटन क्लॉथ के ऊपर डाल के धीरे-धीरे दो या चार बार रब करेंगे अगर आप सरफेस के ऊपर, तो आपका डर्ट पूरी की पूरी तरह निकल के आ जाएगा। ये भी तब करना है जब हमने सोप सोल्यूशन से और पानी से उसे अच्छे से धो लिया है, उससे पहले नहीं, डायरेक्टली नहीं। कोशिश ये रखनी है कि हमें सफाई सिर्फ पानी से करनी है इनिशियली, और अगर तब भी डर्ट नहीं हटता है तब माइल्ड सोप सोल्यूशन से। Building की लोकेशन के हिसाब से उसकी Cleaning फ्रीक्वेंसीज डिसाइड की जा सकती हैं। अगर हैवी इंडस्ट्रियलाइज्ड एरिया है जहाँ या जहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, वहाँ हमारी रिकमेंडेशन है कि दो टाइम साफ होना चाहिए। या अर्बन बहुत ज़्यादा सेटल्ड एरिया हो चुका है, अब वहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज़ नहीं होने वाली हैं, उन पर्टिकुलर एरियाज़ में अगर आप एक बारी भी साफ़ करेंगे तो काफ़ी है। रूरल एरियाज़ जो थोड़े फार फ्लंक एरियाज़ हैं, जहाँ पर सिर्फ आपका पावर प्लांट है या आपकी फैक्ट्री है और जहाँ ज़्यादा धूल वगैरह नहीं उड़ती है, वहाँ पर दो साल में आप एक बार भी साफ़ कर सकते हैं।
अब अगर मैं मौसमों के हिसाब से बात करूँ, जैसे जहाँ पर रेनफॉल थोड़ी बहुत भी हो रही है या कोस्टल एरियाज़ के पास है तो वहाँ वंस एन ईयर या एक बारी साल में आप साफ़ कर, करेंगे तो काफ़ी है। ये सिर्फ एजम्पशंस हैं और हमारे ऑन साइट इवैल्यूएशंस हैं कुछ। अगर आपके एरिया में गंदगी ज़्यादा है तो हो सकता है या बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हो रही है तो साफ़ करने के कुछ ही दिनों के बाद उस पर फिर से धूल जम जाए। जैसे कि अगर हम गाड़ी किसी भी धूल वाले इलाके में चला करके आते हैं तो उसके ऊपर धूल जम ही जाती है, चाहे आपने उसे सुबह सुबह ही क्यों ना आ, सर्विस कराया हो। आपने सुबह ही अपनी गाड़ी गाड़ी को सर्विस कराया है और हेवली कंस्ट्रक्शन वाले एरिया में जहाँ काफ़ी धूल उड़ रही है वहाँ लेकर के गए हो तो उस पर धूल जमेगी ही। सेम कैटेगरी ऑफ पेंट आपके ACP पर भी है, तो वही सेम इफेक्ट आपके ACP पर भी आएगा। तो इसीलिए ये कुछ एजम्पशंस हैं। आपका प्रोजेक्ट लोकेशन के हिसाब से आप खुद डिसाइड कर पाएंगे कि किस हिसाब से आपको Cleaning करनी चाहिए और कितने ड्यूरेशन में आपको Cleaning करनी चाहिए। एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, हमें Cleaning करनी ही करनी है। अगर नहीं करेंगे तो मेंटेनेंस अगर इसकी नहीं होगी तो इसका लाइफ जो 10 साल की वारंटी है वो मिनिमम वारंटी होती है पेंट की, ये 15 से 20 साल तक भी जा सकती है अगर आप उसको मेंटेन्ड रखते हैं, सरफेस को मेंटेन्ड रखते हैं, उसे रेगुलरली एक इंटरवल्स पर आप साफ करते हैं तो उसकी लाइफ बढ़ जाती है। कोशिश ये करें कि ड्यूरेशंस पर, कुछ ड्यूरेशंस पर अपनी Cladding साफ ज़रूर करवाएं। आज का ये सेशन मैं यहीं ख़त्म करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप घर पर हैं और सुरक्षित हैं। घर से बाहर ना निकलें, अपने परिवार को संकट में ना डालें। धन्यवाद।